दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं जेन्युइन Backdated Degree के बारे में, क्योंकि मेरे पास लगातार जो कॉल आ रहे हैं Backdated Degree को लेकर, उसमें सबसे बड़ा एक क्वेश्चन है कि सर मुझे जेन्युइन Backdated Degree चाहिए, या मैंने एक जेन्युइन Backdated Degree लेने के लिए किसी से बात की थी और उसने मुझे कहा है कि मैं तुम्हें जेन्युइन Backdated Degree दिलाऊंगा। एक क्वेश्चन ये भी है कि सर One Sitting Degree जो होती है, यानी कि एक टाइम आप एग्जाम देकर जो Degree प्राप्त करते हैं वो अनवैलिड कैसे होती है। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि Backdated Degree आखिर होती क्या है। और एक और टॉपिक हमने ही इस वीडियो में ऐड किया है, उस टॉपिक पर चर्चा करेंगे कि वन ईयर Degree क्या होता है। यानी कि बेसिकली इस पूरे वीडियो में चार टॉपिक हमने लिए हैं और ये चारों टॉपिक हर स्टूडेंट जानना चाहता है जो Backdated Degree लेना चाहता है। तो ये चारों टॉपिक इस वीडियो में बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूं, तो इस वीडियो के साथ आपको बने रहना होगा। लेकिन उससे पहले नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Education for Bharat में और मैं हूं आपका दोस्त Bk tiwari. आपको बारी-बारी से उन चारों टॉपिक्स के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो यानी कि सबसे पहले हम बात करते हैं जेन्युइन Backdated Degree, यानी कि ये Backdated Degree जो है ये होती क्या है। उसके बाद हम बात करेंगे जेन्युइन वाली और फेक वाली Backdated Degree, और उसके बाद हम बात करेंगे कि One Sitting Degree प्रोग्राम क्या होता है, यानी कि फास्ट Degree आप किस तरीके से ले सकते हैं। और इसके अलावा हम फोर्थ नंबर पर बात करेंगे कि वन ईयर Degree क्या होता है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं Backdated Degree को लेकर। बेसिकली वैसे तो मैंने Backdated Degree के बारे में आपको एक वीडियो बनाकर दिया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को एक बार वॉच जरूर करना। तो Backdated Degree को लेकर जितने भी आपके कंफ्यूजन है सारे क्लियर हो जाएंगे। कहां से आती है, कैसे बनती है, उसका रिकॉर्ड कैसे मेंटेन होता है, verifaction कैसे होती है, सारी चीजें इस वीडियो में मैंने बताई है। तो वो वीडियो इंपॉर्टेंट है, एक बार उसको जरूर देख लेना। लेकिन Backdated Degree उन्हीं डिग्रियों को बोला जाता है जो समय बीत चुका है, उस दरमियान अगर कोई Degree परचेज की जाती है, क्योंकि वहां पर एजुकेशन करके नहीं की जाती है, क्योंकि जो समय बीत चुका है उनके एग्जाम हो चुके हैं, उनकी सारी प्रक्रियाएं प्रोसेस हो चुके हैं, तो अब आप उसमें दोबारा से 2020 की Degree है या 2000 अभी 23 चल रहा है तो आप 2022-21 में जाके वहां पढ़ाई नहीं करोगे, क्योंकि उनके जो क्लासें या जो भी होने थे वो सारी चीज़ें हो चुकी है। यानी कि ये बिल्कुल तय है कि Backdated Degree का मतलब यही होता है कि आप किसी Degree को खरीद रहे हैं। तो यानी कि आप अच्छे से समझ सकते हैं कि वो Backdated डिग्रियां या फिर वो डिग्रियां जो आपके बीते हुए समय की अगर आप परचेज कर रहे हैं उन्हें Backdated Degree कहा जाता है। यानी कि इससे इजी वे में आपको नहीं समझाया जा सकता।
इसके अलावा अब ये क्या बीमारी है तो आप इसको गूगल करके भी देख सकते हैं। जब आप गूगल करोगे, यानी कि Backdated Degree वैलिड होती है या नहीं, ये चीज़ डाल के आप गूगल करना, आपके सामने सारी चीज़ें आ जाएंगी और उसके बारे में आपको पूर्णतः जानकारी आप वहाँ से पढ़कर भी प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप हमारे इस वीडियो में अगर बने रहेंगे तो भी मैं इस वीडियो में भी वो बताने वाला हूँ। तो यानी कि Backdated Degree जो समय आपका निकल चुका है उस दरमियान अगर आपने कोई परचेज की है वो Degree backdated होती है, जिसका रिकॉर्ड University अपने सिर्फ फायदे के लिए स्टोर रखती है। इस Degree का मेन या मुख्य रीजन ये होता है। अब आप कहेंगे कि सर रिकॉर्ड University में ही तो है, बिल्कुल University में ही होता है, लेकिन उस रिकॉर्ड को रखने का जो तरीका होता है वो कुछ अलग होता है। अब आप कहेंगे कि सर वो तरीका क्या होता है, वो भी मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। यानी कि University में दो कंप्यूटर रहते हैं, यानी कि एक कंप्यूटर जिसमें लीगल स्टूडेंट्स की Degree रहेगी और एक कंप्यूटर जिसमें बैकडेटेड या इनलीगल स्टूडेंट की Degree रहेगी। बेसिकली ये University इसलिए करती है कि उसे एक्स्ट्रा कमाई होती है, यानी कि जो Backdated Degree है उसे University को बहुत अच्छे से पता है कि जो बच्चा बीए रेगुलर नहीं कर सकता वो जीवन में कर क्या सकता है। इसलिए University ने पैसा कमाने के लिए एक तरीका निकाला कि जिन लोगों को अर्जेंट रिक्वायर्ड है किसी डॉक्यूमेंट्स की, किसी वैकेंसी में वो अप्लाई करने वाला है या फिर कहीं कोई जॉब के पर्पज से अगर वो Degree ले रहा है, तो उसे एक काम कीजिए, महीने दो महीने या तीन महीने में उसको एक Degree बनाकर दे दीजिए, क्योंकि वो जॉब लग ही नहीं सकता, जब उसे ज्ञान ही नहीं है तो वो जॉब लगेगा कैसे। तो इसलिए University एक्स्ट्रा कमाई करने के लिए इस तरीके की डिग्रियां वितरित कर रही है, यानी कि छाप छाप के पैसे में दे रही है। अब खुदा न खास्ता एक बच्चा या दो बच्चे कभी जॉब लग भी जाते हैं तो फिर उनके सामने एक verifaction की प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है, क्योंकि University ने तो वो मजाक मजाक में आपको Degree दी थी, लेकिन अब वो बच्चा किस्मत से अगर जॉब लग गया तो उसे verifaction University कैसे करे, ये एक सामंजस्य की स्थिति हो जाती है कि University को पता है कि वो तरीका अलग था उनका। इसलिए ही मैं हमेशा आपको एक सलाह देता हूं कि Backdated Degree अगर आप ले चुके हैं तो उसको Verify करा ले, अदरवाइज अगर आप लेने वाले हैं तो कभी भी ये भविष्य में ये सोचना जो आपके दिमाग में ये एक विचार बना हुआ है Degree लेने का, इसे त्याग देना चाहिए, क्योंकि जो समय के अकॉर्डिंग या फिर एक सही ऑथेंटिक तरीके से जो Degree ली जाती है वो आपके कैरियर के साथ यानी कि आपके भविष्य के साथ आपका साथ देती है, सपोर्ट करती है, और Backdated Degree चार से पाँच साल में आपका साथ छोड़ देती है। अब बात करते हैं कि सर ये Genuine Backdated Degree क्या होती है। बेसिकली किसी भी प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए हर व्यक्ति का एक मार्केटिंग का अंदाज होता है, या फिर आपने मार्केटिंग के ऐसे लोग देखे होंगे जो मार्केटिंग का काम करते हैं, यानी कि सेल्स का काम करते हैं, और जो सेल्स के बंदे होते हैं उन्हें उन प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए स्पेशली कहा जाता है कि भाई ये प्रोडक्ट आप सेल करके दिखाओ, यानी कि जितनी अच्छी स्किल जिस व्यक्ति की होगी उतने अच्छे तरीके से उस प्रोडक्ट को सेल करेगा। तो यानी कि उसका एक दूसरा उदाहरण हम डिग्रियों के बारे में समझते हैं कि जैसे मान लीजिए आपको किसी Degree की रिक्वायरमेंट है और कोई अच्छा मार्केटर है, यानी कि अच्छी मार्केटिंग की स्किल है जिसके पास, आप उससे अगर टकरा गए हैं तो वो आपको उसी Degree को जेन्युइन बना देगा। उसके बारे में दो चार जो आप सवाल करोगे उसका अलग तरीके से जवाब देकर उसे एक ऑथेंटिक Degree का रूप दे देगा। बस यही Genuine Degree होती है, यानी कि वही Backdated degree कोई सीधा आपसे ये कहकर बेच रहा है कि भाई बैकडेटेड है, University जब तक चल रही है तब तक ये Degree सही है, University फंस गई तो हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है। एक वो मार्केटर या मार्केटिंग की स्किल रखने वाला व्यक्ति जो आपको ये कहकर बेच रहा है कि ये जेन्युइन वाली Backdated degree है, यानी कि इसका ये रिकॉर्ड University ने अलग तरीके से रखा है, वो फर्जी बैकडेटेड वाली Degree नहीं है, ये Genuine Backdated degree है। लेकिन वास्तविकता यही है कि वो जेन्युइन बैकडेटेड कह के आपको सेल कर रहा है या फिर बैकडेटेड कह के सेल रहा है, तो वो दोनों ही तरीके की डिग्रियां एक अनलीगल प्रोसेस के तहत प्रिपेयर यानी कि तैयार की जाती है और वो Backdated degree के कैटेगरी में ही आती है। इसके अलावा एक और हम सब्जेक्ट पर बात करने वाले हैं, One Sitting Degree। कई जगह जो मार्केटिंग स्किल की जो हम बात कर रहे थे अभी, वही लोग इसी तरीके से इस Degree को One Sitting Degree कहकर बेचते हैं, यानी कि Degree वही रहती है, तरीका सारा वही रहता है, सिर्फ जो बोलचाल में जिस शब्द को यूज किया जा रहा है वो है One Sitting Degree, यानी कि सिर्फ एक बार आपको एग्जाम देना है और तीन साल की आपको Degree मिल जाएगी, वो भी तीन महीने में या छः महीने में। तो यानी कि वो भी बैकडेटेड ही होती है और वो भी इनलीगल तरीका ही होता है। इसके अलावा एक और जो तरीका आजकल आमतौर पर यूज किया जा रहा है काफ़ी सारे कंसल्टेंट के द्वारा कि सर हम आपको जो Degree दिला रहे हैं वो वन ईयर वाली Degree, यानी कि आपको सिर्फ एक बार में ही तीनों एग्जाम देने हैं, यानी कि फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर आपको एक साथ देना है और उसके बाद जो आपको Degree मिलेगी वो जेन्युइन मिलेगी। तो वो भी एक इनलीगल प्रोसेस है। अगर आपने उस तरीके की भी अगर कोई Degree ले रखी है तो आप उसे चेक कर लीजिए, उसके ऊपर जो एग्जामिनेशन सत्र रहा है आपका, यानी कि सेशन रहा है, उस पर मेंशन है, तो उसमें जो आपको मिलने वाली मार्कशीट है, जैसे मान लो किसी सब्जेक्ट का या किसी कोर्स का ड्यूरेशन अगर तीन साल या चार साल रहा है या पाँच साल रहा है, जो भी रहा है, उसकी सारी मार्कशीट को आप चेक करना, उनके ऊपर बैक की ईयर मेंशन है, यानी कि जो एग्जामिनेशन की जो डेट आती है वहां पर बैक मेंशन है। अगर वो ऑथेंटिक तरीके की Degree होती और एक साल में ही अगर मिलती तो आपको तीनों मार्कशीट पर एक ही साल का सेशन आपको वहां पर लिखित में मिलता, यानी कि वो बैक से मिल रहा है कंफर्मली, वो Backdated degree. और Backdated degree के बारे में मैं बता चुका हूं कि Backdated degree पूर्णतः इनलीगल है, ये कभी भी आपकी जेन्युइन नहीं हो सकती। सिर्फ कंसल्टेंट आपको जो बेचने का जो तरीका है उसमें कुछ चेंज कर रहे हैं, क्योंकि Backdated degree के बारे में आपने सबने सुन लिया, इसलिए आपको लग रहा है कि भाई बैकडेटेड अगर कोई बोल रहा है तो वो तो फर्जी वाली है, लेकिन अब उसी का दूसरा रूप रख दिया कि वन सिटिंग या वन ईयर Degree, या फिर आपको बोल दिया कि जेन्युइन वाली Degree. तो आप अच्छे से समझ सकते हैं कि आखिर वो सभी तरीके की डिग्रियां आखिर कैसे होती है, या फिर किस तरीके से University अपनी एक्स्ट्रा कमाई के लिए कंसल्टेंट दस पाँच हज़ार रुपए के कमाने के चक्कर में आपको किस तरीके से या किस तरीके के अंदाज से आपको वो डिग्रियां सेल कर रहे हैं। दोस्तों, हम आपको हमेशा Backdated degree के रिलेटेड यही बताते हैं कि अगर आप अपने कैरियर को लेकर चिंतित हैं, आप ये चाहते हैं कि मैं एक अच्छा नाम रोशन करूं, तो आपको Backdated degree की तरफ नहीं जाना चाहिए। समय ज़रूर लगता है और समय के साथ-साथ आपको जो एक ऑथेंटिक तरीके से रेगुलर Degree मिलती है वो Degree आपके कैरियर के साथ-साथ आपके जीवन के साथ-साथ चलेगी, लेकिन जो बैकडेटेड है वो निश्चित ही आपका दो चार साल में आपका पीछा छोड़ देगी। तो यानी कि मेरा यही मानना है, Backdated degree अगर आपको मिल भी रही है, अगर आपको कोई दावा कर रहा है तो भी आपको नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि वो पूर्णतः फर्जी होती है। ऐसा हम बहुत सारे वीडियो में पहले से बता चुके हैं और आई बटन में एक वीडियो में Backdated degree के संपूर्ण विश्लेषण के रिलेटेड दे रहा हूं, इस वीडियो को आप देख लेना। और भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रह गया जो इस वीडियो में मैंने नहीं बताया, तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट्स कीजिए, मैं पूर्णतः उस पर एक वीडियो बनाकर आपको या फिर आपके जो भी डाउट्स हैं उनको क्लियर ज़रूर करूँगा। दोस्तों, आज की जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना। दोस्तों, अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।